Hello everyone, Rudra Mayank Tripathi this side. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं BFSc के Syllabus के बारे में। बेसिकली इसके ऊपर मैंने एक प्रॉपर वीडियो बना रखी है, अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो जाकर वीडियो देख ले ज़रूर। इस वीडियो में बेसिकली हम Syllabus के बारे में डिस्कस करते हुए चलेंगे कि आपको चार साल यानी आठ सेमेस्टर में आपको किन किन सब्जेक्ट को पढ़ते हुए आगे चलना है, आपके Syllabus में कौन कौन से सब्जेक्ट्स ऐड हैं और स्पेशली कौन कौन से डिपार्टमेंट हैं। इस वीडियो में हम इसी टॉपिक के ऊपर बात करेंगे, राइट। तो इससे रिलेटेड कोई भी आपको के पास क्वेरी या सजेशन होता है तो आप मुझे Instagram के थ्रू टेक्स्ट कर सकते हो या आप कमेंट बॉक्स में भी कमेंट कर सकते हो। बेसिकली कुछ ज़रूरी चीज़ें हों तो आप कोशिश करो कि मेरे से Instagram पे ही रीच कर लो, क्योंकि मैं वहाँ पे एक्टिव रहता हूँ। कभी-कभी यहाँ पे कमेंट के कमेंट के जवाब मैं नहीं दे पाता। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को, और आने वाले टाइम में आप किस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाए इसके ऊपर ज़रूर एक कमेंट छोड़ देना, राइट। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। बेसिकली आगे हम फर्स्ट ऑफ ऑल बात करेंगे डिपार्टमेंट्स के बारे में कि इन चार सालों में आपको कौन कौन डिपार्टमेंट में पढ़ना होगा, एक्वाकल्चर में कितने डिपार्टमेंट आएंगे, राइट। फर्स्ट है आपका एक्वाकल्चर, सेकंड नंबर पे है aquatic animal and health management, third है आपका फिशरी रिसोर्सेज मैनेजमेंट, चौथा है आपका एक्वाटिक एनवायरनमेंट मैनेजमेंट, पांचवा है फिश प्रोसेसिंग टेक्नोलॉजी, छठा है फिशरी इंजीनियरिंग, सातवां है फिशरी एक्सटेंशन और लास्ट में आपका आएगा fishery economics and statistics, right. ये सारे डिपार्टमेंट है आपके जो चार साल में आपको पढ़ने हो सकते हैं, राइट। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आपके फर्स्ट ईयर में कौन कौन सी चीज़ें हैं जो आपको पढ़नी होगी फर्स्ट सेम में, राइट। तो फर्स्ट ईयर के फर्स्ट सेम में आपका जो पहला पेपर है वो है प्रिंसिपल ऑफ एक्वाकल्चर का, सेकेंड नंबर का है वो माइक्रोबायोलॉजी एंड इम्यूनोलॉजी। इम्यूनोलॉजी क्या होता है? बेसिकली ये ब्रांच है बायो बायोलॉजी और मेडिकल का, जो स्पेशली इम्यून सिस्टम से रिलेटेड और रिलेटेड स्टडी को कवर करता है, राइट। इसी को इम्यूनोलॉजी बोलते हैं। माइक्रोबायोलॉजी के बारे में आपको पता ही होगा, आप पढ़ चुके हो। इसके बाद है आपका टेक्सोनॉमी ऑफ फिश। ये टेक्सोनॉमी जो है स्पेशली टेक्सोनॉमी बोलते हैं scientific study of naming, definition, classification of groups. जो बायोलॉजिकल ऑर्गेनिज्म ऑर्गेनिज्म के जो ग्रुप्स होते हैं उसके साइंटिफिक स्टडीज़ को हम लोग टेक्सोनॉमी बोलते हैं, राइट। नेक्स्ट है आपका टेक्सोनॉमी ऑफ शेलफिश, फिर है मेट्रोलॉजी, क्लाइमेटोलॉजी और जियोग्राफी। बेसिकली मेट्रोलॉजी जो होता है वो ये एक ब्रांच है एटमॉस्फेयर साइंस का, जो स्पेशली वेदर फोरकास्टिंग के ऊपर फोकस रहता है इसका। इसके बाद आता है सॉइल एंड वाटर केमिस्ट्री, उसके बाद principle of biochemistry and biochemical techniques, फिर फिश इन न्यूट्रिशन, फिर स्टैटिकल मेथड्स और लास्ट में आपका structural and spoken English. Basically English जो होता है ना, ये आपका ब्रिज कोर्स के अंतर्गत आता है। इसमें आपको स्पेशली कम्युनिकेट करने के बारे में पढ़ाया जाता है। फिर आपका आता है स्विमिंग, जिसमें आपको स्विमिंग के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी दी जाती है। अब आगे बात करते हैं सेमेस्टर सेकेंड की, कि आपको सेमेस्टर सेकेंड में क्या क्या चीज़ें पढ़नी हो सकती हैं। फर्स्ट है आपका फ्रेश वाटर एक्वाकल्चर, सेकेंड है आपका fish nutrition and feed technology, third है आपका anatomy and biology of fin fish, चौथा नंबर पे है anatomy and biology of shellfish, फिर लिम्नोलॉजी, फिर मरीन बायोलॉजी। अच्छा, इसमें एनाटॉमी किसे कहते हैं? Anatomy basically study of structure होता है, ऑर्गेनिज्म का जो स्ट्रक्चर होता है उसके बारे में स्टडी जो की जाती है उसको बोलते हैं एनाटॉमी। और स्पेशली एक्वाकल्चर को ऐसे एक्वा फार्मिंग के नाम से भी जाना जाता है। This is basically control cultivation of aquatic organism. अच्छा, इसमें एक टॉपिक आया है लिम्नोलॉजी, उसके बाद आता है मरीन बायोलॉजी, उसके बाद फिश बायोटेक केमिस्ट्री, फिर फिशरी एक्सटेंशन एजुकेशन, फिर इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, फिर physical education, first aid and yoga practices है। ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी होती है सेमेस्टर सेकेंड में, राइट। सेकेंड ईयर की बात करते हैं, सेकेंड ईयर के थर्ड सेम में आपको पढ़ना होगा। पहला जो पेपर है आपका वो है fin fish hatchery management. Basically जो हैचरी है उसको स्पेशली आप बोल सकते हैं आर्टिफिशियल जो ब्रीडिंग कराई जाती है, हैचिंग कराई जाती है, और उसके बाद से जो लाइफ स्टेज की जो स्टडी की जाती है एनिमल्स, जो आपके वाटर एनिमल्स होते हैं, एक्वाटिक एनिमल्स होते हैं, उसके ऊपर ये सारी चीज़ें कराई जाती हैं। फिर आता है आपका शेलफिश हैचरी मैनेजमेंट, फिर आता है फिश एंड शेलफिश पैथोलॉजी, फिर आता है इनलैंड फिशरीज, फिर aquatic mammals, reptiles and amphibians, उसके बाद आता है एक्वाटिक इकोलॉजी एंड बायोडाइवर्सिटी, फिर आता है freezing technology. Freezing technology like अगर आपको किसी चीज़ को देर तक रखना हो तो उसको फ्रीज करके रखना होता है ना, उसके बारे में हम पढ़ाई करते हैं इसमें। उसके बाद आता है रेफ्रिजरेशन एंड इक्विपमेंट इंजीनियरिंग, फिर फिशरी इकोनॉमिक्स, फिर एनएसएस। एनएसएस के बारे में बात करेंगे अभी थोड़ी देर बाद, क्योंकि ये आपका सेमेस्टर फोर्थ में भी है, तो दोनों को इंक्लूड करके अभी लास्ट में बात करेंगे, राइट। सेमेस्टर फोर्थ की बात करें तो फर्स्ट में आता है ornamental fish production and culture of fish food organism, right. इसमें स्पेशली फिश प्रोडक्शन के बारे में आप पढ़ते हो। फिर आता है finfish disease and health management. इसमें स्पेशली आपके जो डिजीज़ होते हैं फिनफिश में, उससे रिलेटेड जो उसका प्रिकॉशन होता है या उसका जो क्योर होता है, इसके बारे में इसमें आप पढ़ोगे, राइट। नेक्स्ट आता है physiology of finfish and shellfish, फिर आता है फिशरी ओशनोग्राफी, फिर आता है fish production and value addition, फिर नेक्स्ट है आपका नेक्स्ट पेपर है फिशिंग क्राफ्ट टेक्नोलॉजी, फिर communication skill and personality development. Basically ये आपका मार्केटिंग से रिलेटेड एक कोर्स होता है, आई मीन पेपर होता है, जिसमें आप कम्युनिकेशन स्किल्स के बारे में पढ़ते हो। फिर आता है आपका एनएसएस। अभी बात करते हैं एनएसएस के ऊपर अच्छे से। तो बेसिकली एनएसएस का जो स्पेशल कैंपस होता है वो एक वीक के ड्यूरेशन का होता है, जो आपके सेमेस्टर में ऑर्गेनाइज कराया जाता है। इसमें स्पेशली सोशल से रिलेटेड कार्य किए जाते हैं, सोशलाइजेशन टाइप के कार्य किए जाते हैं, जिसमें कुछ सोशल इश्यूज़ के ऊपर का काम वर्क किए जाते हैं। सिर्फ थ्योरेटिकल नहीं बल्कि प्रैक्टिकल तौर पे गांव में जाके जो प्रॉब्लम होती है उसके सोल्यूशन निकाले जाते हैं। ये सारी चीज़ें एनएसएस में होती हैं। अच्छा, एनएसएस के ऊपर मैं अगर आपको कोई क्वेरी हो तो मैं एक प्रॉपर वीडियो बना देता हूँ एनएसएस के ऊपर कि एनएसएस है क्या और इससे रिलेटेड क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं, राइट। ये हर एक कॉलेज में है, आपके कॉलेज में हो सकती है, स्पेशली यूनिवर्सिटी में एनएसएस या एनसीसी होता ही है, दोनों में से कोई ना कोई एक।
थर्ड ईयर की बात करें तो थर्ड ईयर के फिफ्थ सेमेस्टर में हमारा पहला जो है वो है coastal aquaculture and marine culture. फिर आता है cinematography and drug administration in aquaculture, next marine fishery, next coastal zone management, फिर आता है microbiology of fish and fishery products, next है आपका fish by product and waste utilization, फिर फिशिंग गियर टेक्नोलॉजी, फिर fishery cooperative and marketing. Specially इसमें आपका जो फिश से रिलेटेड जितनी भी स्टडीज़ हैं, specially production, marketing, knowledge, aquatic life cycle, इन सारी चीज़ों के बारे में आप पढ़ते हो। नेक्स्ट आता है आपका सेमेस्टर फोर्थ में हम क्या क्या पढ़ेंगे इसके बारे में जान लेते हैं। तो फर्स्ट है आपका fish genetics and breeding, next है आपका aquaculture in reservoirs, biotechnology and bioinformatics, toxicology, specially इसमें टॉक्सिक चीज़ों के बारे में, स्पेशली आप इसको ऐसे समझते हैं पॉइजन से रिलेटेड चीज़ों के बारे में आप पढ़ोगे कि उसका क्योर क्या क्या हो सकता है, जहरीली चीज़ों के बारे में जो चीज़ें होती हैं उनके बारे में। नेक्स्ट आपका आता है fish population dynamic and stock assessment. Next है आपका एक्वाटिक पॉल्यूशन। जैसे कि अभी के टाइम में क्या होता है ना, जो हमें समुद्र में जो कचरा फेंक रहे हैं या नदियों में जो कचरा फेंक रहे हैं, उससे रिलेटेड नदियाँ जो नदियों के जो जीव हैं, एक्वाटिक जो एनिमल्स हैं, उनके ऊपर क्या उसका प्रभाव पड़ रहा है, उनके ऊपर क्या इफेक्ट पड़ रहा है, साइड इफेक्ट हुआ, वो उन सारी चीज़ों के बारे में इसमें आप पढ़ोगे। नेक्स्ट है आपका फिश कैनिंग टेक्नोलॉजी, फिर आता है फिश पैकेजिंग टेक्नोलॉजी, स्पेशली आपका जो रख रखाव होगा उससे रिलेटेड और उसके पैकेजिंग से रिलेटेड ये सारी चीज़ें पढ़ोगे। फिर आता है आपका नेविगेशन एंड सीमनशिप, फिर लास्ट में आपका आता है fishery policy, law and disaster management. Specially इसमें आप फिशरी से रिलेटेड पॉलिसीज़ के बारे में पढ़ोगे, लॉज के बारे में पढ़ोगे कि क्या क्या इसके लॉज लॉ हैं। फिर आपको डिजास्टर मैनेजमेंट, हालांकि जो प्रॉब्लम्स होती हैं, जो नेचुरल डिजास्टर होते हैं, उनके बारे में आप इसमें स्टडी करोगे। लास्ट में आपका आता है fishery business management and entrepreneurship development. इसमें स्पेशली बिजनेस मैनेजमेंट से रिलेटेड स्टडीज़ आप करोगे, राइट। अभी के टाइम में हर एक जितने भी Agriculture से रिलेटेड कोर्सेज हैं, या अभी आप B F S C B F S C की बात कर लो, चाहे आप वेटनरी की बात कर लो, उसमें ये सारी बिजनेस मैनेजमेंट से रिलेटेड एक ना एक पेपर आपको देनी होती है और आपको पढ़ना होता है, राइट। नेक्स्ट बात करते हैं हम अपने फोर्थ ईयर के बारे में कि फोर्थ ईयर में आपको क्या क्या पढ़ना हो सकता है। तो फोर्थ ईयर के आपके सेमेस्टर सेवेंथ में आपका जो पहला जो पेपर है वो है फार्म एक्सपीरियंस। स्पेशली ये जो फार्म एक्सपीरियंस है ये आपके कॉलेज के द्वारा या तो आपका आपके कॉलेज या यूनिवर्सिटी में फार्म होगा उसके उससे रिलेटेड कोई प्लॉट दे कराया जाएगा या कुछ इसका एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी के थ्रू कराया जाता है। फिर आता है हैचरी एक्सपीरियंस, फिर होता है फीड प्लांट एक्सपीरियंस, फिर डिजीज डायग्नोस्टिक लैब एक्सपीरियंस, फिर फिश प्रोसेसिंग प्लांट एक्सपीरियंस, फिर fishing experience marine and island. मतलब बेसिकली आप कैसे अपना एक छोटा सा जगह पे आप अपना कर सकते हो फिशिंग से रिलेटेड काम। नेक्स्ट आपका आता है analysing of fish catch compositions, फिर आता है एक्वाटिक इन्वायरमेंट मॉनिटरिंग, फिर आता है आपका fish marketing and functions of farmer, fishery extension experience, उसके बाद से preparation of F I W E P final report, जो आपकी इसकी जो फाइनल रिपोर्ट बनती है उसके बारे में इसमें स्टडी कराई जाती है, राइट। स्टडी क्या कराई जाती है उसके बाद से आपको फाइनल रिपोर्ट बनानी होती है। नेक्स्ट है आपका एट्थ में shellfish disease and health management, फिर quality assurance of fish and fishery production, फिर एक्वाकल्चर इंजीनियरिंग, फिर ये कंपोनेंट टाइटल ड्यूरेशन है जो स्पेशली एक्सपेरिमेंटल लर्निंग प्रोग्राम है फर्स्ट, फिर स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम है, फिर प्रोजेक्ट वर्क है, फिर प्रोजेक्ट सेमिनार है। ये आपके कॉलेज के ऊपर अकॉर्डिंग आपको दिया जाता है। इसके बारे में हम बात करेंगे आगे, राइट। अभी इस वीडियो में जस्ट इसके बाद से इसके बारे में बात करेंगे। हाँ, यहाँ पे तो यहाँ पे आप जो देखे थे पहला है एक्सपर्ट जो कंपोनेंट टाइटल ड्यूरेशन है, जिसका जो पहला, दूसरा, थर्ड और fourth A B C D topic है, इसके ऊपर यहाँ पर डील कर किया है मैंने। तो फर्स्ट नंबर पे जो आता है एक्सपेरिमेंटल लर्निंग प्रोग्राम, स्पेशली इसमें आपके जो प्रोग्राम होते हैं जैसे कि एक्वाटिक फार्मिंग हुआ या एक्वा क्लिनिक हुआ या ऑर्नामेंटल फिश कल्चर हुआ या सीड प्रोडक्शन हुआ या फिर वैल्यू एडेड फिश प्रोडक्शन हुआ या ट्रेड एक्सपोर्ट एंड मैनेजमेंट हुआ, इसमें में से किसी दो का आपके कॉलेज में होना या यूनिवर्सिटी में होना एकदम कंपलसरी है, राइट। सेकेंड नंबर पे आती है आपकी स्किल डेवलपमेंट। स्पेशली इसमें ये skill development not a personality development type, बल्कि ये आपकी जो फिशरी से रिलेटेड स्किल है इसको डेवलपमेंट के क्वालिटी के अकॉर्डिंग होती है, राइट। इसमें specially soil and water quality parameters होते हैं, प्रिपरेशन ऑफ फिश प्रोडक्शन, ये सारी चीज़ें होती हैं जो आपको प्रोवाइड कराई जाती हैं यूनिवर्सिटी के थ्रू। नेक्स्ट है आपका प्रोजेक्ट वर्क, इसे आप पढ़ लेना आराम से। इसमें कुछ प्रोजेक्ट्स हैं जिसके बारे में आपको काम कराया जाता है यूनिवर्सिटी के थ्रू, यहाँ से यहाँ तक ये कुछ प्रोजेक्ट्स हैं जो आपको यूनिवर्सिटी के थ्रू कराए जाते हैं, राइट। इसे आप आराम से पॉज करके पढ़ लेना। नेक्स्ट आता नेक्स्ट आपका आता है प्रोजेक्ट सेमिनार्स, जो वन क्रेडिट अलॉटेड होता है, प्रेजेंटेटिंग सेमिनार होता है। इसका जो एवल्यूएशन होता है वो कमेटी अपॉइंटमेंट के थ्रू होता है, जो कि आपका जो एसोसिएट, जो कि आपके जो डीन होते हैं, जो आपके कॉलेज के डीन होते हैं वो कराते हैं, राइट। तो बेसिकली ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी होगी आपके BFSc में, यही सारी कहानी है आपके BFSc के syllabus की। नेक्स्ट आपको कोई भी क्वेरी या सजेशन होता है तो आप मुझे यहाँ पे टेक्स्ट कर सकते हो एनी टाइम, या आप फेसबुक पे हो, Instagram यूज़ नहीं करते हो तो फिर फेसबुक पे मुझे यहाँ पे मेरा एक पेज है जिसको आप लाइक कर सकते हो, राइट। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care, have a good day.